नमस्कार, Khabrain Abhi Tak के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। मैं हूं अवंतिका यादव। क्या telugu film industry बंद होने वाली है? आखिर क्यों बंद हो रही है telugu फिल्मों की शूटिंग? अगर ये खबर सुनकर आपको भी झटका लगा है तो आप भी telugu फिल्मों के शौकीन हैं तो ये खबर आप जरूर देखें। अब बहुत जल्द telugu की नई फिल्में आनी बंद हो जाएंगी, क्योंकि telugu फिल्म निर्माताओं ने 1 अगस्त से फिल्मों की शूटिंग रोकने का फैसला किया है। ये फैसला फिल्म उद्योग को कोविड लॉकडाउन के कारण हुए नुकसान की भरपाई करने के लिए लिया गया है। दरअसल कोरोना के बाद फिल्म निर्माण लागत कई गुना बढ़ गई है और कोरोना के कारण सिनेमा हॉल से होने वाली कमाई निचले स्तर पर पहुंच गई। कई निर्माताओं ने पिछले दिनों हैदराबाद में बैठकें करके फिल्म उद्योग के अस्तित्व को बचाने के लिए, चीजों को सही करने के लिए कठोर कदम उठाने का फैसला किया है और इसी दिशा में एक कदम telugu cinema फिल्मों की शूटिंग को 1 अगस्त से रोकने का है। फिल्म निर्माताओं ने इस फैसले पर एक प्रेस नोट जारी किया है, जिसमें लिखा, बदलती राजस्व स्थितियों और बढ़ती लागत के साथ महामारी के बाद निर्माताओं के लिए उन सभी मुद्दों पर चर्चा करना महत्वपूर्ण हो गया है जो हम फिल्म निर्माताओं के सामने हैं। ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपने फिल्म इंडस्ट्री और सिस्टम को बेहतर बनाएं और मजबूत बनाएं। साथ ही ये सुनिश्चित करें कि हम एक स्वस्थ वातावरण में हमारी फिल्में रिलीज कर रहे हैं। इस संबंध में गिल्ड के सभी निर्माता सदस्यों ने स्वेच्छा से 1 अगस्त 2022 से शूटिंग रोकने का फैसला किया है। ये तब तक बंद रहेगा जब तक कि हम व्यवहारिक समाधान नहीं ढूंढ लेते। निर्माताओं ने Telugu film chamber of commerce को 1 अगस्त से फिल्म की शूटिंग रोकने के फैसले से अवगत करा दिया है। निर्माताओं ने सिनेमा हॉल में रिलीज के बाद 10 सप्ताह तक किसी भी नई फिल्म को OTT platform पर रिलीज नहीं करने का भी बड़ा फैसला लिया है। दरअसल महामारी की वजह से कई फिल्मों की शूटिंग भी रुकी रही, जिससे कलाकार और निर्माताओं को करोड़ों का नुकसान झेलना पड़ा। फिल्म के निर्माता SS Rajamouli को भी RRR की शूटिंग की तारीख आगे बढ़ानी पड़ी थी। फिल्म 2022 में आकर रिलीज हुई। telugu फिल्म निर्माता उद्योग के अध्यक्ष सी कल्याण ने कहा था कि महामारी की वजह से 2020 और 2021 में उद्योग को 2000 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ था और इसकी भरपाई होने में समय लगेगा। डिजिटल डेस्क, Khabrain Abhi Tak.